साथियों, आजहादि के अमरित काल में, वाटर सेकुरिटी, जल्द सुरक्षा, भारत की प्रगति के सामने चुनोती न बने, इसके लिए बीते आठ वर्सों से जल्द सुरक्षा पर विशेश बल दिया गया है। कैजद रेन हो, अटल भुजल योजना हो, देश के हर जिले में पचत्तर अमरत सरवरों का निर्मान हो, नदियों को जोड़ना हो, या फिर जल जीवन मिशन। इन सब का लक्ष है, देश के जन जन को जल सुरक्षा। कुछ दिन पहले ही एक खबर आई है कि भारत में अब रामसर साइट्स, एनि वेटलेंड्स की संख्या भी बढ़कर पच्चत्तर हो गई है। इन में से भी पच्चास साइट्स पिछले आट बरसों में ही जोड़ी गई है। यानि बॉर्टर सिकुरिटी के लिए भारत चोग तरफा प्रयास कर रहा है और इसके हर दिशा में नतीजे भी मिल रहे हैं। साथियों, पानी और परियावरण के प्रती, यही प्रतिवध्यता जल जीवन मिशन के दस करोड के पड़ाव में भी जलगती है। अमरित काल की इससे बहतर शुरुवात नहीं हो सकती है। सिर्फ तीन साल के भीतर जल जीवन मिशन के तहट साथ करोड ग्रामिन परिवारों को पाइप के पानी की सुविदा से जोड़ा गया है। ये कोई सामानी उपलब्दी नहीं है। आज्जादी के सात दसकों में देश के सिर्फ सिर्फ तीन करोड ग्रामिन परिवारों के पाइप से पानी की सुविदा उपलब्द थी। देश में लगबग 16 करोड ग्रामिन परिवार ऐसे थे जिनको पानी के लिए बाहर के सुरूतों पर निर्बर रहना पड़ता था। गाउं की इतनी बड़ी आबादी को हम इस मूल आवश्यक्ता के लिए संगर्स करते नहीं छोड़ सकते थे। इसलिए तीन साल पहले मैंने लाल के लिए से गोशना की थी कि हर गर पाइप से जल पहुँचाया जाएगा। नई सरकार बनने के बाद हमने जल शक्ती अलग मंत्राले बना दिया। इस अभियान पर तीन लाग साथ हजार करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं। तीन लाग साथ अजार करोड रुपिये। दो गुने से अधिक काम देश ने पिछले तीन साल में ही कर दिखाया है। ये उसी मानव केंदरीत विकास का उधारण है जिसकी बात मैंने इस बार लाल के लिए से की है। हर गर जल जब पहुंचता है तो सबसे अधिक लाब हमारी बेहनों को होता है। भावी पीडी को होता है। कूपोशन के विरुत हमारी लडाई मजबूत होती है। पानी से जुड़ी हर समस्या की सबसे अधिक गुक्त भोगी हमारी माताई बहने होती है। इसलिए इस मिशन के केंदर में भी हमारी बेहन बेटियां ही है। जिन घरों में सुद्ध पेजल पहुंचा है। वहाँ अब बहनों का समय बच रहा है। परिवार के बच्चों को दूसी जल की वज़से होने वाली बिमारिया भी कम हो रही है।